Periods किसी मैला में होने वाली एक नेचरल प्रक्रिया है और इस दोरान मैलाओं को बहुत सी समस्याओं का सामना करना पड़ता है उन में से एक है Heavy Menstrual Bleeding आज हम आपको बताएंगे टू टिप्स जो Periods के दोरान होने वाली Heavy Bleeding से रहत बिलाने का काम कर सकते हैं समानिता किसी महिला का Menstrual Cycle 4-5 दिन का होता है जिसमें 30-40 ml ब्लड लॉस होता है लेकिन अगर ये ब्लड लॉस 80 ml से ज़्यादा हो रहा है तो इसे Heavy Bleeding कंसीडर किया जाता है जिसे Medical Language में Menorrhagia कहते हैं NCBI के अनुसार Menorrhagia समान में गतिविदियों को सीमित करता है और दो तिहाई महिलाओं में एनिमिय का कारण बनता है एक दो घंटे बाद प्राइट बदलना Menstrual Cycle एक हफते से ज़्यादा लंबी होना Heavy Menstrual Beding माना जाता है Menorrhagia में हार्मोनल इंबैलेंस, होवेरियन डिंस्वंक्शन, यूट्राइन फाइब्राइट्स, एडिनो मायोसिस, कैंसर, PID, प्रमुक कारणों के रूप में देखे जाते हैं कुछ लड़कियों में पीरियर्ट्स के शुरू होने पर Heavy Breeding का कारण हार्मोनल चेंजिस देखा जाता है अधिक उम्र की मैलाओं में मीनो पॉस के दोरान हार्मोन असंत्रन से Heavy Breeding हो सकती है Menstrual Cycle के समय जाइदा Blood Loss के कारण एनिमिया हो सकता है आईए अब जानते हैं Heavy Menstrual Breeding से छुटकारा दिनाने वाले दो सुपरफूर्ट्स के बारे में पीरियर्ट्स में Heavy Breeding को रोकने के लिए अशोग की छाल सबसे भेतर उपाय है इसे इस्तिमाल करने के लिए लगबग 50 ग्राम अशोग की छाल को दो कप पानी में तब तब उबाले जब तक कि ये आधा ना रह जाए इस काड़े को ठंडा होने पर प्रति दिन एक ग्लास पीने से तेजी से फायदा होता है पीरियट्स में हैवी ब्रीडिंग की समस्या को रोखने के लिए सेप का सिर्का अच्छे स्रोथों में से एक है ये हार्मोनल इंबेरेंस को भी दूर करने में मदद कर सकता है इसका इस्तमाल करने के लिए एक ग्लास पानी में दो चम्मच अन्फिल्टर्ट सेप का सिर्काम लाकर इसका सेवन करें बैस्ट रिजर्ट के लिए इस मिक्चर को पीरियट्स के दौरान दिन में दो या तीन बार भी पी सकते हैं पीरियट्स में हेवी ब्रीडिंग का मुख्य कारण मैंगनिशियम और विटामिन सी की कमी भी है तरवूज के बीच जई, कद्दू, मैंगनिशियम युक्त अन्य फूर्ट्स को अपनी डाइट में शामिल करें विटामिन सी से भरपूर भोजन जैसे संत्रा, टमाटर, स्ट्रोवेरी, ट्रोकली, आधी आईरन को सोकने में मदद करते हैं और रक्त स्ट्राप के दौरान आईरन की कमी को पूरा करते हैं अगर आपको इन उपाएं को अपनाने से लाब मिले तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं यह उप्योगी जानकारी अपने दोस्तों के साथ शियर कीजिए और नई-नई जानकारी के लिए कपी फिट के साथ जुड़े रही है